आप देख रहे हैं दखल न्यूज मद्धिप्रदेश बीजेपी अध्यक्ष राकेश सिंग ने कहा कि कॉंग्रेस सरकार बनाए और जनता के साथ किये गए वादो को पूरा करे हम अपने सभी कारेकरताओं को लेकर प्रदेश की जनता के साथ मैदान में उतरने को तैयार हैं भारती जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंग ने कहा चुनाव में कॉंग्रेस को इस पष्ट बहुमत नहीं मिला है फिर भी प्रदेश संगठन के प्रमुक के तोर पर मैंने और सरकार के प्रमुक के तोर पर शिवरा सिंग चोहान ने जनता के इस आदेश को सिर जुका कर स्विकार किया है उन्होंने कहा कि हम कॉंग्रेस और कमलनाज जी को सरकार बनाने के लिए बधाई और शुबकामनाय दे चुके हैं अब कॉंग्रेस सरकार बनाए और जनता से किये गए अपने वादों को पूरा करें यदि ऐसा नहीं किया जाता है तो हम प्रदेश की जनता के साथ मैदान में खड़े होने को तयार हैं कॉंग्रेस सरकार के शपत ग्रहन समारों में आ रहे अन्य दलों के नेताओं के सम्मंध में पूछे जाने पर सिंग ने कहा कि इस सम्मारों में देश और अन्य प्रदेशों के जो नेता नहीं आ रहे हैं अगर उन्हें भी बुलाया जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता इसकी वज़ए यह है कि प्रदेश की राजनीती में बाहर के किसी नेता का कोई वजूद नहीं है और उससे कोई प्रभाव भी नहीं पड़ेगा आप देख रहे हैं दखल्यों